नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल technical mcq में। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम इंपॉर्टेंट टॉपिक जो हमारा है वेल्डिंग, उससे जो इंपॉर्टेंट वन लाइनर क्वेश्चन है 300, वो यहाँ पर हल करने वाले हैं। डिस्कस करेंगे आप लोगों के साथ। मात्र 5-6 मिनट की ये वीडियो होगी जिसमें मैं आपको जो इंपॉर्टेंट वन लाइनर क्वेश्चन है वही हल करवाऊंगा। फ्रेंड्स, बाकी मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दी है इस पूरी PDF की, तो वहाँ जाकर आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। 300 से ज़्यादा MCQ आपको मिल जाएंगे वन लाइनर। तो यहाँ पर हम जो इंपॉर्टेंट है वही वही कर लेंगे ताकि आपकी ज़्यादा लंबी वीडियो ना हो और आपको जो है सही जानकारी प्रोवाइड की जा सके। तो फ्रेंड चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए हुए। तो जो पहला वन लाइनर क्वेश्चन है मोस्ट इंपॉर्टेंट, वो फ्रेंड्स यहाँ पर वेल्डिंग और ब्रेजिंग सोल्डरिंग के मिक्स क्वेश्चन है, तो आप यहाँ पर देख लीजिएगा। बाकी मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी है, जाकर आप उसे डाउनलोड कर लें और फिर आप लोग भी पढ़ सकते हैं, क्योंकि हम यहाँ पर ज़्यादा लंबे वीडियो नहीं बनाएंगे। जैसा कि आप लोग कहते हैं कि सर ज़्यादा लंबी वीडियो ना बनाएं, बाकी जो है हम इंपॉर्टेंट वन लाइनर क्वेश्चन है वो यहाँ पर हल कर लेंगे। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं हमारी वीडियो को। जो हमारा पहला वन लाइनर क्वेश्चन है जो कि ये आपको दिख रहा है, यहाँ पर क्या लिखा है, गैस सिलेंडर में एसिटिलीन को किस रूप में एकत्रित किया जाता है। तो यहाँ पर जो लिखा है आंसर में वो लिखा है द्रव अवस्था में, डिसॉल्व रूप में। तो फ्रेंड्स यहाँ पर राइट आंसर होगा द्रव रूप में। फ्रेंड्स ये क्वेश्चन निश्चित रूप से पूछा जा चुका है और आगे भी पूछा जा सकता है, इसलिए आपको इस क्वेश्चन को हमेशा ध्यान रखना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है सॉफ्ट सोल्डरिंग प्रायः की जाती है तो साढ़े चार सौ डिग्री से कम तापमान पर की जाती है, हमेशा याद रखें। और इससे लगा लगाया क्वेश्चन बनता है कि ब्रेजिंग प्रायः की जाती है तो साढ़े चार सौ डिग्री से ऊपर यानी अधिक पर की जाती है, हमेशा याद रखें फ्रेंड्स आप। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं यहाँ सोल्डरिंग, ब्रेजिंग और वेल्डिंग तीनों के मिक्स क्वेश्चन इस PDF में आपको, तो ये तीनों चैप्टर आपके मतलब कवर हो जाएंगे तीनों टॉपिक। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, सो चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है वो देख लेते हैं। यहाँ पर आपके सामने जो नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है वो ये लिखा है कि सोल्डरिंग जो जॉइंट होता है वो किस प्रकार का होता है। तो यहाँ आंसर में लिखा है ब्रेजिंग की अपेक्षा कमजोर होता है। फ्रेंड्स ये क्वेश्चन कई बार पूछा जा चुका है, इसलिए सभी वन लाइनर जो क्वेश्चन है यहाँ से बहुत सारे आपके क्वेश्चन बनने वाले हैं, इसलिए आप जो है वीडियो को पूरा देखें। पाँच छः मिनट की वीडियो है, केवल आप पूरा देखेंगे तो आपको जो है अच्छे अच्छे क्वेश्चन यहाँ पर डिस्कस हो ही जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की मैं बात कर लूँ तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या लिखा है, इसे ध्यान से देखें। क्या लिखा है, सोल्डर मिश्रित धातु है, तो टिन और लेड से मिलकर बन गई है सोल्डर हमारी धातु, ठीक है, हमेशा याद रखें। अब आगे क्वेश्चन पूछा गया है सोल्डर का गलनांक कम करने के लिए मिलाया जाता है, तो बिस्मुथ धातु को यहाँ पर मिलाया जाता है गलनांक कम करने के लिए, हमेशा याद रखें। तो बढ़ाने के लिए किस धातु को मिलाया जाता है, तो नीचे लिखा हुआ ध्यान से देखें फ्रेंड्स इस क्वेश्चन को, ये दोनों क्वेश्चन पूछे जाते हैं हमेशा। सोल्डर का गलनांक अधिक करने के लिए, तो कम करने के लिए जब बिस्मुथ है तो अधिक करने के लिए क्या है, एंटीमनी धातु को एक याद रख लें तो दोनों अपने आप याद यहाँ से हो जाते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको बताया गया है ब्रेजिंग के लिए प्रयोग स्पेल्टर मिश्रण होता है तो किस किस धातु का मिश्रण होता है? तो तांबा और जस्ता का मिश्रण होता है स्पेल्टर हमारा ब्रेजिंग के लिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ जाते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, सोल्डरिंग के लिए कितने तापमान की आवश्यकता होती है? तो 425 डिग्री से कम तापमान की आवश्यकता होती है हमारी सोल्डरिंग क्रिया के लिए। तो यहीं से एक क्वेश्चन ये भी बन जाता है कि ब्रेजिंग के लिए कितने तापमान की आवश्यकता होती है? तो लगभग 600 डिग्री की आवश्यकता होती है ब्रेजिंग के लिए। हमेशा याद रखें अलग अलग है, सोल्डरिंग जॉइंट कमजोर होता है, ब्रेजिंग जॉइंट जो है हमारा परमानेंट जॉइंट होता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा है पीतल की सोल्डरिंग के लिए प्रयोग किया जाता है, यहाँ पर फ्लक्स पूछा है आपसे, तो पीतल की बात चलिए तो जिंक क्लोराइड प्रयोग किया जाता है फ्लक्स के रूप में। और आगे जो अगला क्वेश्चन है वो है आयरन सीट सोल्डरिंग के लिए, आयरन सीट की सोल्डरिंग के लिए प्रयोग किया जाता है तो अमोनियम क्लोराइड। फ्रेंड्स यहाँ पर आप कंफ्यूज ना हो, पहले पीतल का पूछा गया था, अब आपसे आयरन सीट की सोल्डरिंग के लिए पूछा गया, तो पीतल के लिए क्या आएगा? जिंक क्लोराइड, और अमोन हमारी आयरन सीट के लिए पूछा है तो अमोनियम क्लोराइड फ्लक्स के रूप में प्रयोग किया जाता है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, रेडियो टीवी और बिजली कामों के लिए प्रयोग किए जाते हैं तो नॉन कोरेसिव फ्लक्स का प्रयोग किया जाता है आम साधारण कार्यों के लिए। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, फटाफट हल करेंगे फ्रेंड, ज्यादा समय नहीं लेंगे हम आपका। मोटे पार्टों को जोड़ने के लिए प्रयोग की जाती है तो ब्रेजिंग स्थायी फास्टनर है, तो यहाँ पर ब्रेजिंग का प्रयोग किया जाता है। तांबे की सोल्डरिंग के लिए प्रयोग किया जाता है तो अमोनियम क्लोराइड का प्रयोग किया जाता है फ्लक्स के रूप में। अगला क्वेश्चन में पूछा गया है पतली चादरों को जोड़ने के लिए की जाती है तो सोल्डरिंग की जाती है, क्योंकि सॉफ्ट सॉफ्ट जॉइंट है हमारा सोल्डरिंग। ठीक है फ्रेंड, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है किस धातु को छोड़कर बाकी सभी धातुओं पर सोल्डरिंग की जा सकती है, तो एंटीमनी धातु को छोड़कर सभी धातुओं पर सोल्डरिंग यहाँ पर की जा सकती है। अगला क्वेश्चन है किन धातुओं को छोड़कर बाकी सभी धातुओं पर ब्रेजिंग की जा की जा सकती है, तो यहाँ पर मैग्नीशियम और उसके एलॉय को छोड़कर बाकी सभी धातुओं पर यहाँ पर जो है ब्रेजिंग की जा सकती है। दोनों क्वेश्चन कई बार पूछे जाते हैं, इसलिए आपको ये दोनों क्वेश्चनों को ध्यान में रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देख लेते हैं। धातु की सतह साफ करने तथा सोल्डर को बहाने के लिए फ्लक्स प्रयोग किया जाता है, तो फ्लक्स इसलिए ही प्रयोग किया जाता है ताकि वहां से ऑक्साइड की जो परत होती है उसको हटाने और यहाँ से सतह को साफ करने के लिए हम फ्लक्स का प्रयोग करते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लें। सिल्वर सोल्डर में किन धातुओं का मिश्रण होता है, तो तांबा, जस्ता और चांदी, क्योंकि सिल्वर सोल्डर नाम है इसलिए तांबा के साथ चांदी का भी प्रयोग किया जाता है सिल्वर सोल्डर के लिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, गन मेटल की सोल्डरिंग के लिए प्रयोग किया जाता है, तो बिरोजा फ्लक्स के रूप में प्रयोग किया जाता है गन मेटल की सोल्डरिंग के लिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है वो भी देख लेते हैं। यहाँ नेक्स्ट क्वेश्चन एक अर्धस्थायी फास्टनर है, तो सोल्डर जो होता है वो एक अर्धस्थायी फास्टनर है और एक स्थायी फास्टनर यानी परमानेंट फास्टनर कौन सा है, तो ब्रेजिंग एक परमानेंट फास्टनिंग कहलाती है हमारी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है ये भी देख लें। तो यहाँ पर अगला क्वेश्चन जो है वो लिखा है किसमें जोड़े जाने वाले पार्टों की सतह की टिनिंग करने के पश्चात फ्लक्स लगातार सोल्डर की कोटिंग करके पार्टों को क्लैम्प करके गर्म किया जाता है, तो वह जो सारी प्रक्रिया होती है वो स्वेटिंग के अंतर्गत आती है फ्रेंड्स। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ लें तो यहाँ पर लिखा है फ्लक्स मिलते हैं तो द्रव पाउडर के रूप में मिलते हैं, गैस रूप में नहीं मिलते फ्रेंड्स। एक क्वेश्चन ऐसा बनता है कि सोल्डर किस रूप में नहीं मिलता है, तो द्रव के रूप में, सॉरी गैस के रूप में कभी नहीं मिलता है, बाकी द्रव और पाउडर के रूप में अवेलेबल है यहाँ पर हमारा फ्लक्स, ठीक है, हमेशा याद रखें। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लें तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि सिल्वर ब्रेजिंग में फ्लक्स का प्रयोग किया जाता है, तो पिघली धातुओं को आसानी से बहने देने के लिए यहाँ पर सिल्वर ब्रेजिंग के लिए फ्लक्स प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लें, यहाँ पर लिखा है एक प्रोसेस के द्वारा किसी स्क्रू थ्रेड को बिना धातु हटाए बनाया जाता है उसे कहते हैं, तो उसे थ्रेड रोलिंग कहते हैं हमारी। आगे बात कर लें नेक्स्ट क्वेश्चन की, सिल्वर ब्रेजिंग का प्रयोग किया जाता है तो क्या लिखा है, ऐसे इलेक्ट्रिकल पार्ट को जोड़ने के लिए जिसे उच्च इलेक्ट्रिक कंडक्टिविटी की आवश्यकता होती है उसमें सिल्वर ब्रेजिंग का प्रयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन जो है वो इस प्रकार से है, ध्यान से देखें सभी क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट ही है, वन लाइनर क्वेश्चन है। यहाँ पर लिखा है कार्बोराइजिंग ज्वाला किन धातुओं को वेल्ड करने में प्रयोग की जाती है, तो एल्यूमिनियम, निकल, स्टेनलेस स्टील आदि धातुओं के लिए कार्बोराइजिंग फ्लेम का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लें तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्या लिखा है यहाँ पर ध्यान से देखें फ्रेंड, क्या लिखा है, आर्क ब्लो होता है, तो आर्क ब्लो क्या होता है, तो आर्क ब्लो वेल्डन में जब सीधी ध्रुवता प्रयोग की जाती है तो वह आर्क ब्लो की प्रक्रिया कहलाती है हमारी। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर लिखा है अलग अलग पदार्थ अथवा विभिन्न मोटाई के पदार्थ का बट वेल्डिंग किया जाता है तो दाब तथा धारा के नियंत्रण द्वारा, ठीक है फ्रेंड, हमेशा याद रखें। चुंबकीय आर्क ब्लो है, तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड ये है वन लाइनर क्वेश्चन, इसमें कुछ आपको एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं होती, ये यहीं के यहीं याद किए जाते हैं, तो इसलिए आप यहाँ पर ध्यान से देख लें, एक बार केवल आपको पढ़ना ही है। चुंबकीय आर्क ब्लो है तो डीसी आर्क वेल्डन में चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न करने के कारण स्पेल्टर के बनने की क्रिया कहलाती है हमारी चुंबकीय आर्क ब्लो। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लें, क्या लिखा है ये भी देख लें यहाँ पर ध्यान से। किस वेल्डन प्रक्रम में अंगों को वेल्डन तापमान तक गर्म किया जाता है तथा दब धातुओं को एक साथ जोड़ने के लिए सिरों के बल सिरों पर बल लगाया जाता है, ये कौन सी वेल्डिंग कहलाती है, तो ये रेजिस्टेंस वेल्डिंग या प्रतिरोध वेल्डिंग कहलाती है। अगला क्वेश्चन है उदासीन ज्वाला न्यूट्रल फ्लेम में ऑक्सीजन तथा एसिटिलीन का अनुपात होता है, तो फ्रेंड्स ये क्वेश्चन ऑर्डिनेंस फैक्ट्री में पूछा गया था, इसलिए ये क्वेश्चन आगे भी आपसे पूछा जा सकता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में यहाँ पर आपको बता दूं ये वाला क्वेश्चन, तो आप हमेशा याद रखें, ठीक है फ्रेंड। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। गैस वेल्डिंग में सबसे अधिक प्रयोग होने वाली ज्वाला कौन सी है, न्यूट्रल ज्वाला कौन सी, यहाँ पर उदासीन फ्लेम, ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पर उदासीन फ्लेम का फ्लेम का प्रयोग ज़्यादातर किया जाता है गैस वेल्डिंग में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्या लिखा है, ऑक्सीकरण ज्वाला किस धातु की वेल्ड करने में प्रयोग की जाती है, तांबा और पीतल के लिए हम ऑक्सीकरण यानी ऑक्सीडाइजिंग फ्लेम का प्रयोग करते हैं अधिकतर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लें, क्या लिखा है ये भी ध्यान से देख लें। यहाँ लिखा है उदासीन ज्वाला किस धातु के वेल्डिंग के लिए प्रयोग की जाती है, तो इस्पात यानी स्टील के लिए हम न्यूट्रल फ्लेम का प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा है सामान्यतः प्रयोग होने वाली ब्रेजिंग मेटल तथा एलॉय हैं, तो सामान्यतः किनका प्रयोग करते हैं, तांबा, कॉपर एलॉय और सिल्वर एलॉय का प्रयोग करते हैं, ठीक है फ्रेंड्स, एलॉय के रूप में।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है ये भी देख लें फ्रेंड्स, यहाँ पर लिखा है ब्रेजन यानी ब्रेजिंग वेल्डन में फिलर धातु का गलनांक बिंदु होना चाहिए तो साढ़े चार सौ डिग्री से कम यानी चार सौ बीस डिग्री पर होना चाहिए ब्रेजन वेल्डन में, ठीक है फ्रेंड, फिलर धातुओं का गलनांक। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक अच्छा सोल्डर जोड़ बनाने के लिए सावधानी बरतनी चाहिए, क्या होना चाहिए? तो जोड़ क्षेत्र साफ तथा मुक्त होना चाहिए ना, लॉस फिटिंग होना चाहिए उसमें, तभी वह सोल्डरिंग जो है अच्छा बनेगा वहां पर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लें, एमआईजी वेल्डिंग में धातु को किस रूप में स्थानांतरित किया जाता है? तो धातु के महीन फुहार के रूप में, ठीक है। अगला क्वेश्चन में यहाँ पर बताया गया है, क्या लिखा है, 0.1 mm मोटी दो स्टेनलेस स्टील की धातु को जोड़ा जाना है, कौन सा प्रक्रम सबसे अधिक उपयुक्त रहेगा? तो वहां पर प्लाज्मा आर्क वेल्डिंग का प्रयोग किया जाना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लें, यहाँ पर लिखा है आर्क वेल्डिंग में अत्यधिक तेज गति का परिणाम होता है, तो बहुत छोटा कमजोर वेल्डन तथा इलेक्ट्रोड का व्यर्थ हो जाना यहाँ पर इसका परिणाम निष्कर्ष होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लें, यहाँ पर लिखा हुआ है ब्रेजन में सामान्यतः फ्लक्स के रूप में प्रयोग किया जाता है, तो ब्लेज ब्रेजिंग के बाद चलिए तो सुहागा या बोरेक्स का केवल और केवल एकमात्र फ्लक्स प्रयोग किया जाता है, वो है सुहागा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है इलेक्ट्रोड स्लैग वेल्डन का लाभ है, उच्च वेल्डन गति पर इसका प्रयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन है वेल्डन प्रक्रिया में इलेक्ट्रोड खर्च हो जाता है तो आर्क वेल्डिंग के रूप में खर्च हो जाता है। अगला क्वेश्चन है थर्मिट वेल्डन में आयरन ऑक्साइड तथा को एल्यूमिनियम ऑक्साइड अनुपात में मिश्रित किया जाता है, तो ये जो अनुपात होता है वो तीन अनुपात दो का होता है। फ्रेंड्स हमेशा याद रखें थर्मिट वेल्डिंग में एल्यूमिनियम ऑक्साइड का अनुपात आयरन ऑक्साइड से होता है तीन अनुपात दो में, ठीक है। अगला क्वेश्चन जो है वो लिखा है लेजर वेल्डर यानी लेजर वेल्डिंग का सबसे अधिक व्यापक अनुप्रयोग क्या है? तो ये जो है इलेक्ट्रॉनिक उद्योगों में प्रयोग की जाती है। टीआईजी वेल्डिंग, टिग वेल्डिंग का क्या लाभ है? तो यहाँ पर पूछा सर्वाधिक उपयुक्त रहती है, तो एल्यूमिनियम पर अधिकतर प्रयोग की जाती है हमारी टिग वेल्डिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, क्या लिखा है, प्रतिरोध वेल्डिंग यानी रेजिस्टेंस वेल्डिंग में इलेक्ट्रोड किस पदार्थ का बना होता है? तो तांबे का, कॉपर का बना होता है, क्योंकि ये विद्युत का सबसे अच्छा सुचालक होता है। अगला क्वेश्चन जो है वो लिखा है स्टेनलेस इस्पात यानी स्टेनलेस स्टील का वेल्डन करना कठिन होता है, क्यों? क्योंकि ऑक्साइड परत बनने के कारण, क्योंकि उसमें ऑक्साइड की परत बन जाती है, इसलिए उसकी वेल्डिंग करना कठिन होता है। फ्रेंड्स मैं बता दूं यहाँ पर बहुत सारे वन लाइनर क्वेश्चन है, इसलिए मैंने आपकी एक पूरी PDF बना दी है और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक दी है, वहां जाकर आप इस PDF को डाउनलोड करना है और एक बार पढ़ना है केवल, आपको हमेशा के लिए याद हो जाएंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट वन लाइनर क्वेश्चन है वेल्डिंग, ब्रेजिंग और सोल्डरिंग से, तो आप हमेशा याद रखें फ्री ऑफ कॉस्ट डाउनलोडिंग, नहीं तो आप सोचे कि किसी प्रकार का चार्ज, कोई किसी प्रकार का चार्ज नहीं है, जाके जल्दी से डाउनलोड कर लें। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दी है, वहां जाकर आप इसे आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। फ्रेंड्स अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल में पहली बार विजिट करना है तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन नोटिफिकेशन को ऑन जरूर कर लें, ताकि आपको समय समय पर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले प्रोवाइड हो सके। फ्रेंड्स कल आपको उन्नीसवां टेस्ट होने वाला है, यहाँ पर मैंने आपका जो टेस्ट बनाकर रख दिया है, कल शाम को आपको ये लाइव टेस्ट लिया जाएगा, तो अब उस लाइव लाइव टेस्ट में भी ज़रूर सब लोग आइएगा। तो फ्रेंड्स चलिए यहाँ तक देखने के लिए वीडियो धन्यवाद आपका।